मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एवं जनसंघ के संस्थापकों में से शामिल स्वर्गीय कैलाश जोशी के सुपुत्र पूर्व मंत्री दीपक जोशी का कांग्रेस में जाने की सुगबुगाहट पिछले करीब छः महीने से पूर्व से चलती आ रही है। पिछले दिनों उन्होंने बागली विधायक पहाड़ सिंह कन्नौजे के खिलाफ जो बातें कही थी, तब से ही ये चर्चा चल रही थी कि किसी न किसी दिन दीपक जोशी कांग्रेस का हाथ थाम सकते हैं। उसके पूर्व जब चार साल पुरानी बात करें तो मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एवं कांग्रेस के कद्दावर नेता दिग्विजय सिंह की से भी उनकी मुलाकात हुई थी। उस दौरान ऐसा बताया जाता है कि दिग्विजय सिंह ने कहा था कि आपके पिताजी द्वारा जनसंघ की स्थापना की गई है, आप यहीं पर रहें। लेकिन आज फिर यह चर्चा जोर पकड़ने लगी है कि दीपक जोशी कांग्रेस का हाथ थाम रहे हैं। उन्होंने मीडियाकर्मी से बातचीत करते हुए कहीं ना कहीं ये तर्क दे दिया, कहीं ना कहीं ये बात साबित कर दी कि वो दो चार दिन में कहीं ना कहीं उनकी पत्नी के पुण्यतिथि वाले दिन वो कांग्रेस का हाथ थाम सकते हैं। अब कयास लगाए जा रहे हैं कि दीपक जोशी कब कांग्रेस के होंगे। दूसरी ओर यहाँ के देवास के जो स्थानीय नेता हैं वो इस बात को टाल रहे हैं। वहीं दूसरी ओर जो सूत्र बता रहे हैं कि बीजेपी के अन्य नेता वो भी कांग्रेस के नेताओं के संपर्क में हैं कि किसी भी दिन वो कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं। पिछले दिनों जो उपचुनाव हुए थे, उस उपचुनाव के बाद यही बात सामने निकल कर आ रही थी कि आगामी 2023 का विधानसभा चुनाव काफ़ी गर्माहट बढ़ा होगा, क्योंकि इधर से जो कुछ लोग उधर गए थे तो ये चर्चा भी चल रही थी कि ये दिन दूर नहीं है जब भाजपा के बहुत से लोग कांग्रेस में शामिल होंगे।